तो आज हम स्ट्राट करेंगे साइंसका च क्या मारा मेतर मेटर सरॉंदिंग्स थींचं़ करें तुसमेब हम देंगेए हमारा स्टाइटल में नावे घर हम डाता है सब करेंगे कि लिए के बनी होती और हम अपने आस配 मातला क्या है जो भी हiviaगी होगी तो सब सब छीज ओको क्या बुलेंगे मैं हमतले द्य want surroundings के लिए हो जाएगा और उसी में अगर देके next start करते है और उसमें as we look at our surroundings we see a large variety of things with different shapes and size and texture अगर हम देखे अपने आसपास देखते हैं तो मैं क्या अलग-अलग shapes के दिखा जाते हैं सभी चीज़े यह सभी things जो items होते हैं हो सेम चीज़ नहीं होती सेम सेप नहीं होते सभी के size अलग होती है और texture texture मिसकी उनका जो उपर का surface होता है हो भी कैसा होता है सबके लिए अलग-अलग होता है कोई signing वाल होता है कोई roughly होता है ठेक है तो सबके लिए अलग-अलग होता है और फिर यह next बोला है everything in this universe is made up of material which scientist is named matter मलम scientist नहीं क्या क्या जो हम बोलते की material होता है उस material को रोने क्या के एक वर्यूस का तो क्या उन्होंने बोल दिया मेटर इसको क्या उन्होंने बोल दिया मेटर इक वर्याद रखना हमें क्या मेटर और मेटर के बादे अगर नेक्स देगे अगर विड्रेश देख देख वूड वी इट इस तोन जाओ स्टार्स प्लानेट अनिमस इवन एपल डॉप अफ वार्ट अट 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 इस अमेटर मनला कोई बिए अगर अब देके तो कोई बीचोटे से चोटा चीज भी ओगा तिंग सोगा उसको भी उसको भी अट यह यहां से एक अंडरलाइण कर आऊ इतना याद रखना है काहा से वी केल ऑल्सो आण सी एस वी लूक अरॉड डेट और हम आसपास अब जितने भी थिंग्स और बेंस इमेंसर अब और वो सबिच जीजे क्या गथती है अब जितने भी चीज़ों पर मेंसन की वह सब जो रखने के लिए में कुछ ना कुछ जगह की जरुत पड़ती है and देट इस वाल्यूम और जगह होगे तो उसके पास क्या होगा एडिया होगा वाल्यूम भी होगा and have a mass mass मलत उसके पास कुछ न कुछ क्या होगा weight भी होगा ठीक है तो यह सब चीज़ा अगर किसी के पास होती हो तो उसको हम किसके अंदर consider करेंगे matter के अंदर ठीक है और उसके बाद next लेगे ठीक है तो उसके बाद अगर next लेगे तो next के वाला है since early times human beings have been trying to understand their surroundings और जब बहुत साल पहले के जब scientist होगे था कोई भी equipment जब तक discord नहीं वह तब तक हो पहले के लोग क्या करते थे मिस क्या अपने आसपास जो भी surrounding होता है उसको समझने के लिए understand करने के लिए ट्राइ कर रहे थे और early Indian philosophers classified matter in form of five basic elements और इंडिया की जो पहले की जो philosophers थे उन्होंने क्या क्या जो आसपास जितने भी things थी उनको five elements में divide किया मिस की जो classification किया था उसको क्या क्या है गधर उसके बुलते है थे उसके लिए उन्होंने यह MCQ अगेरा में question आ सकता है उसके लिए उन्होंने एक नाम भी बोला है उसको पंच तत्व पंच मिस्क्या होगा यहां पर पांच और तो मिस्स ऐलीमेंट्स ते कांड कांसे थे और हमने वाधिनस में फ़र्स था हमारा एर्थ रहेगा इडिकर ऑवाटर एर्थ यह में से और हमारे आसपास होती है हम जो ब्रीधिंग करते हों सब वह जाएगा एक्सर्ट बले किसे रिटेट रहेगा से जोबी चीज जो तर्ट से बनी होती है ठीक है और नेक्स वाइब फायर में इसके जो आग अगेरा लगाते इसका ही मतलब क्राउड से वजयाएगा और वाटर से ठीक है योग कि ऐखोडिंग थे इंडियन फिलोसोपर के अठोरोपो समीन पोच जोभी चीजें लिवग या नौन लिविंग होगी सबीच चीजसे किसे जिबही है ये से बनी होई है और एंसेंट ग्रिंग फिलोसोपर्स हैड एरावड एड़ सिमिलर क्लासिविकेशन अप मेंटर और थोए दाएंगे बाद जो ग्रिंग के फिलोसोपर थे उन्होंने भी इस चीज को क्या किया हूं पर सपोर्ट किया कि यह सब ठीक है हम भी इसी चीज़ को सपोर्ट करते हैं और फिर नेक्स्ट मोडर्न दे सांटिस्स हैव इवल्ट टू टाइप्स अप्लासिविकेशन और दे मोडर्न सांटिस्स मतलब के बिगा जो मारा 23 जो यह चल रहा है इसके अंदर जो सांटिस्टे थे उनने क्या किया जो मेंटरस ते उसको टू टाइप पे डिवाइड किय किया और क्लासिफिकेशन कैसे किया उनको नों ये डो टैप पे किया किस पे फिजिकल प्रोपर्टीज एंड क्यमिकल ने जा थे तो Matthias के ने को एक यह तो अदर आख यह तो और अगर हम गांसलागा टैंब IS गया सांट ने कु Spaß के अंदर आ जाती है हमारी physical properties में physical properties मतलब उपर से हम देख के बदा सकते हैं कि liquid है solid है gas है वो सब चीजे होगी ठीक है और दूसरा second type किस पर किया हम उन्होंने chemical nature पर तो chemical nature मतलब कि इसके लिए जैसे कि अगर हम sugar को taste करते तो हमें इसा लगता है sweet जैसा लगता है वही अगर salt को या फिर chili powder को गरम करते तो थोड़ा सा हमें hot जैसा लगता है तो किसका होगे उसको हो जाता है हमारा chemical nature मिस वो chemical ही कैसे behave करता है वो सब चीजाती जैसे अगर या फि तो इस एप्टर में क्या study करेंगे फिजिकल प्रपर्टीस ओप्र अप्र और नेक्स्ट चेप्टर में मारा आएगा chemical एक है और इसके बाद नेक्स्ट फर्स इसक्रिप्ट चेप्टर का फर्स टोपिक अगर हम देंगे तो फिजिकल नेचर आफ मेंटर तो प्रिजिकल ने से चोप जब करते तो तुसके इंदर से छोटे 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 शोटे राउंड सेप में जो जोग दरस जिसा निकलता है तो थो को अंगसिदे कर सकते पार्टीकल शकाड तो फूरल उंट्ट सकते तो फोरा लोंग ताइम टूसं कोस फॉर्ट प्रिवेल रिगार्द the nature of matter and one base school believe matter to be continuous like a block of wood where the other thought matter made of particles like sand and as we said, we have two schools that have two types of thoughts. In one type of thoughts we said that the matter is continuous is continuous. If we consider wood, if we look inside it, there is no gap. It is just one type of thing. If we look at sand, then we get to look at sand in small pieces. So what can we consider? Particles consider it. If we clear it, we have one activity. If we look at the activity, in this video, take 100 ml of beaker, 100 ml of beaker and fill the half the beaker with water and mark the level of water. It means that we have a beaker and see here in the drawing. We have a beaker and what does it mean to half the level of water and what does it mean to that water level? We have to mark the amount of water and mark it. After marking it, we take a spoon. We take a spoon and what does it mean to that water? Salt or sugar will add. And then we will add salt and sugar. We will add a glass road. What does it mean to that water? We will add a little mouth and fill it. What will it mean to that water? And it will dissolve the salt and sugar. Sir, it's not coming. So what do we say? Matter is a made up of particles. This point starts now. Matter is a made up of particles. So which matter is made up of particles? What is called particles? Particles. For example, what can we consider? Chokes into Chokes. So if we are using the chalkboard or we use the chalkboard, under the chalkboard, and then we'll have to save the white colour. So what can we consider to? Particles, where are we considering? But we have not been noticed directly. नहीं पता चली पहले इसके लिए किया दो टाइप के थोट्स में लेते हैं देखो यहां पर लिखा हुआ है one school believed that matter is continuous और एक थोट क्या था है कि जो matter होता है continuously होता है और उस लोगोंने क्या बुलाता है कि matter कैसा होता है particles के form में होता है तो जैसे उन्होंने example में लिया हुआ है example में देखो लिया हुआ है first वाला के लिए लिया हुआ है block of wood block of wood मतलब क्या होगा एक wood का तुमने कोई भी block लिया और wood का अगर block लेते हैं तो इसके अंदर में कहीं भी space देखने को नहीं मिलता है पूरा wood कैसा होता है continuously होता है ठीक है और दूसरा एक example लिया हुआ है particles के लि अगर के पोता रहता है और यह दोनों thoughts को क्या clear करने के लिए कि कौनसा thoughts साही है या wrong है उसके लिए क्या उन्होंने के example लिया हुआ है इगर एक 100 ml का बिकर लिया यहां पर देखोंज नीचे ड्राईंग दीया हुआ है यह पर 100 ml का बिकर लिया और बिकर को क्या किया हाफ लेवल तक water फिल किया और जितना water हमने फिल पिल किया उसको क्या करना है और और उस मार्क tut भाल करना है और एड़ करने के बाद देखो यहां पर बोलाई, इसको रोटेट करेंगे, और रोटेट करेंगे तो दीरे-दीरे जो आपे salt या सुगर होगा, दीरे-दीरे water के अंदर क्या होने लगेगा, डिजोल होने लगेगा, और डिजोल होने के बाद अगर हम देखें, तो उसका level क् हम ऐसा करते हैं, तो आपे water layer में कोई भी changes नहीं आता है, तो उसका meaning क्या होगा, उसका meaning यह होता है कि जो salt या सुगर हमने water के अंदर add किया, तो water के जो drops होंगे, ठीक है, water के जो particles होंगे, उनके बीच में जो gap होगा, वहां पर जा जाके क्या हो जाएगा, salt या फिस सुगर वहां पर add हो जाता है, set हो जाता है, तो यहां पर चीज़ लास में लिखिए, figure के नीचे, when we dissolve salt in water, the particles of salt get into the spaces between particles of water, means क्या होगा, जो salt के particles होंगे, वह जाके कहां पर set हो जाते है, जो water के particles के बीच में जो space होता है, वहां पर इसा उट हो जाता है, और उसकी वज़से वहां में क्या नहीं होता है, उसकी level में कोई भी changes नहीं होता है, तो यहां से हम यह बोल सकते हैं कि जो matter होता है, हमारा किसका बना होता है, particles का बना होता है, ठीक है, और उसके बाद देगो, next activity, how small are these particles of matter, और उन्हों नहीं बुला, next experiment से activity से हमें एक्समें कर रहे हैं, कि जो particles होते रियल में कितने चोटे होते है, उसके लिए है कि activity, activity में किया होता है, एक टू तू तू थ्री crystals of potentium per magnet and dissolve them in 100 ml of water, तो इसके लिए तोड़ा से वेटकर नहीं, इसके लिए मी बता दूँगा potentium per magnet क्या होता है, या फिर उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, तो फॉर्मूला और यहां पर जो ट्राइंग में आप देख रहे है, यह पिच्चर है कि पिच्चर किसका है, पोटेसियम पर मेगनेट का, ब्लेक कलर का बता है, और चोटो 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 स्टोंस जैसे ही दिखाए लिता है, और इसके बात क्या गरना है, एक्सपरिमेंट्स में हमें, activity में activity में ऐसा बुलाई, जैसे यहां पर ऐसे क्या करना है, यहां है पैकि पिया पर क्या करना है, और प्या है थोड़ा सा पोटेसियम पर मेनिट्स और इड गरने के बाद देख रहे तो, उसका कलर क्या होगे, यहां पर टूटली चेंज हो गया, और अब सेकेंड फिगर के लि जाएगा लाइट होते जाएगा और जब हम लास वाले बीकर में देख रहे हैं तो दिखाई दे रही है नहीं लोग चीज क्या हो चुकि है पूरा कहा प्लोड कर्षम हो चुका है ठिक है कि जैसे अभी द्राइंग में दिखाता तो वही चीज हैं पर क्या होते हैं तुम दिखाई दे रही है वर्ट हमने क्या था हुंडेट एमड़ वाटार लिया और उसके बाद क्या करना उसमें से 10 इंतर लिया है उसको किसके अंदर प्रण वाले के अंदर और उसमें से 10 वाले में प्रण इसमें से 10 ml लेके फोर्थ वाले में एड किया और ऐसे हमें क्या करना है कंटूसली एड कर रहे हैं जब लास्ट वाले बीकर में देख रहे हैं तो फॉर्स वाले के कंपेर में उसका कलर कैसा है ब्राइट ऐसे ठीक है तीटनी चीजे में कंसीले करनी और यहां पर देगो लास हुआ है